लगाता हूं कि Rpower हमारे नज़रों में इसलिए है ना कि ये बहुत छोटा शेयर है और एक इसका मेथड ऐसा बता की प्रॉब्लम है। अब इससे अपने शेयरों को हाथ से मत निकाल देना। देखो सर, जो शेयर कंपनी बहुत बड़ी होती है उसके शेयर हाथ से निकलने वाली चीज़ें बिल्कुल गलत हो जाती है। पैनी स्टॉक का मतलब थोड़ा सा और बीच में रोक रहा हूं, बता दूं सर, हमने किसी पैनी स्टॉक में अपना स्टेक लिया। बड़े बड़े शेयर हैं जैसे Wipro, H D F C bank हो गया, एस बी आई हो गया जी, ये गिर रहे हैं, वेदांता गिर रहा है, तो क्या इसमें से निकल जाओ। इसके बाद ही हिंदुस्तान जिंक अब कर्जे में हो गया है, तो कहीं ना कहीं अब ये डबल डबल चीजें वेदांता के साथ जुड़ गई हैं। पर ये चीज दर्शा रहा है कि आगे जाकर इसके अंदर इस न्यूज, ये न्यूज किसी को देखने को मिलेगी नहीं, ये खोज के लाया हूं मैं आपके लिए। इस तरीके से पच्चीस साल में पहली बार कर्ज में डूब गई है। कौन डूब गई है सर? जो चीज सबसे ज्यादा अनमोल है बस उसका ही हम ख्याल नहीं रखते। नमस्कार, मैं स्वागत करता हूं आपका अपने ही चैनल पर जिसका नाम है Sarthak Bazar Se। आज बात करेंगे sir Yes Bank, R Power, Hindustan Zinc और वेदांता की बात करेंगे सर, अडानी ग्रुप की सर। इन सब की बात करने से पहले मैं आपको एक चीज बता दूं कि जो चीज सबसे ज्यादा अनमोल है बस उसका ही हम ख्याल नहीं रखते, यानी कि हमारा शरीर, हमारा स्वास्थ्य। सर ये जो स्वास्थ्य है ना हमारा, अगर इसको हम सही से मेंटेन करके रखें तो हम और अधिक जीवन में अच्छी चीज़ें देख सकते हैं। जब हम बीमार हो जाते हैं तो दुनिया की हर चीज़ हमें बेकार लग जाती है। फिर हम सोचते हैं कि भाई अभी सब कुछ खा लें, भाई हम जो अच्छी अच्छी चीज़ होती है ना, जब बीमार होते हैं तब लगता है सारी चीज़ खा लें या किसी को हम खिला दें। और जब कोई बंदा सही होता है ना वो फल खाता है, ना वो लस्सी पीता है, ना वो अच्छे अच्छे ड्राई फ्रूट खाता है, वो ऐसी चीज़ कोई खाता ही नहीं। लेकिन जब कोई बीमार होगा ना, सब उसके आगे ढेर लगा देंगे। तो ये जो शरीर है ना सर, इसके लिए हमें प्रतिदिन कुछ ना कुछ व्यायाम हो गया, घूमना हो गया, कुछ अपनी स्वास्थ्य का हमें ध्यान रखना पड़ेगा। स्वास्थ्य है ना तो सब कुछ सही है। मैं आपको बता दूं, हम मर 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 के पैसे कमा रहे हैं और इस पैसे को बाद में बीमार होने में अपने को सही करने में लगा रहे हैं। ध्यान रखना, आदमी स्वस्थ है ना, सब कुछ उसको अच्छा लगने वाला है। आज का मंत्र अलग से निकाल के लाया हूं। कहीं मैं बैठा था तो एक बुजुर्ग के पास बैठा था, उन्होंने कहा भाई सौ चीज़ों से परे अपना एक स्वास्थ्य है, इसको सही रखो, बाकी सब कुछ बेकार है और इस पर ज़्यादा ध्यान केंद्रित करो। जब हम स्वस्थ हो जाते हैं ना तो सोचने की थिंक बढ़ जाती है, जब हम अच्छे हो जाते हैं तो कहीं ना कहीं और अच्छा देखने की अभिलाषा बढ़ जाती है, फिर हमारा मन भी और माइंड भी बिल्कुल सही रहेगा। और शेयर मार्केट में तो पता ही सर, दिन प्रतिदिन हम कितने ही बूचल होते जा रहे हैं, शेयरों को शेयरों को बेचने से पहले फिर खरीदने में लग जाते हैं। तो इन चीज़ों को थोड़ा सा ध्यान रखिए। ये ऐसी ऐसी चीज़ें इसलिए बता देता हूँ कि सर मार्केट में सब बता रहे हैं टारगेट ये है वो है, कुछ स्पेशल चीज़ भी पता लगनी चाहिए जिसके वजह से हमें अपने जीवन को सही करना और काम बिजनेस में करना या शेयर मार्केट में करना, सब तरीकों से आपको काम करना आना चाहिए। जिस तरीके से पच्चीस साल में पहली बार कर्ज में डूब गई है, कौन डूब गई है सर? हिंदुस्तान जिंक। बीस साल से कर्जा मुक्त कंपनी वित्त वर्ष दो हज़ार तेईस में करीब एक हज़ार सात सौ अस्सी करोड़ रुपए के कर्ज में डूब गई है। ये क्या चीज दर्शा रहा है सर? ये चीज इसलिए दर्शा रहा है कि वेदांता समूह की जो बाहर की कंपनी वेदांता रिसोर्सेज है ना, वो अपनी बैलेंस शीट को अच्छी करती जा रही है। और यहां पर हिंदुस्तान जिंक और जिस तरीके से वेदांता है, अनिल अग्रवाल जी की दोनों कंपनी और दोनों पे कर्जा ज्यादा से ज्यादा बढ़ता जा रहा है। तो बीस साल से ज्यादा दिनों तक अपने को कर्जा मुक्त रखने वाली कंपनी कर्ज के बोझ में डूब गई है। जस्ता और चांदी का उत्पादन करने वाली नंबर वन कंपनी, जो बेस्ट कंपनी है, ऐसा नहीं है कि कर्जा चढ़ गया तो कंपनी खराब होगी, पर यह चीज दर्शा रहा है कि आगे जाकर इसके अंदर इस न्यूज, ये न्यूज किसी को देखने को मिलेगी नहीं, ये खोज के लाया हूं मैं आपके लिए। तो जो कंपनी जिस तरीके से हेडलाइन में आ जाता है ना कि बीस साल से ज़्यादा से अपने को कर्जा मुक्त रखने वाली कंपनी कर्ज में डूब गई है, और उसका जो जुड़ाव है वेदांता से है, क्योंकि वेदांता का करीब इसके अंदर यानी अनिल अग्रवाल का इसके अंदर करीब चौंसठ पॉइंट बानवे परसेंट का इसके अंदर वो प्रमोट है ना हिस्सा लेके। एक चीज आपको और समझनी पड़ेगी कि इस तरीके से वेदांता सबसे बड़ा हिंदुस्तान जिंक में सबसे बड़ा प्रमोटर है, जो चौंसठ पॉइंट बानवे परसेंट की हिस्सेदारी लेकर इसके अंदर बैठा है। और आपको देखने को भी मिला है कि ये और ज़्यादा कुछ हिस्सेदारी हिंदुस्तान जिंक में लेना चाह रहे हैं, लेकिन उसके लिए काफ़ी पैसों की ज़रूरत है। अपना वैश्विक स्तर का जिंक का व्यापारी अपनी कंपनी हिंदुस्तान जिंक को बेचना चाह रहे हैं, जिसके लिए सरकार राजी नहीं हो रही है। अब ये देखने को मिला है कि संकटों में गिरने के बाद ही हिंदुस्तान जिंक अब कर्जे में हो गया है। तो कहीं ना कहीं अब ये डबल डबल चीजें वेदांता के साथ जुड़ गई हैं। वेदांता का जो इसके अंदर चौंसठ पॉइंट बानवे परसेंट का हिस्सेदारी है ना, उसके अंदर से भी वेदांता ने अपनी चौंसठ पॉइंट बानवे परसेंट की हिस्सेदारी में से इक्यानवे परसेंट को गिरवी रख दिया है। ये क्या दर्शा रहा है? यानी कि गिरवी रखो, फिर पैसा लो, फिर उससे काम करो। व्यापार आगे तक बढ़ाने के लिए इस तरीके से जो गिरवी शेयर रखे जाते हैं, ये नई बात नहीं है, बड़ी बड़ी कंपनी रख देती हैं। लेकिन चौंसठ पॉइंट बानवे परसेंट में से इक्यानवे परसेंट ही इनका तो गिरवी रखा गया है। ये भी न्यूज आपको समझ कर चलनी पड़ेगी। तो यहाँ पर हिंदुस्तान जिंक और वेदांता दोनों तालमेल नहीं खा रहे हैं, दोनों में कुछ ना कुछ उथल पुथल हो रही है। बाहर वाली कंपनी की तो बैलेंस शीट सुधार में आ गई, लेकिन हिंदुस्तान जिंक में जिस तरीके से ये प्रॉब्लम निकल कर आ रही है ना, बड़ी चुनौतियों की प्रॉब्लम है। अब इससे अपने शेयरों को हाथ से मत निकाल देना। देखो सर, जो शेयर कंपनी बहुत बड़ी होती है उसके शेयर हाथ से निकलने वाली चीज़ें बिल्कुल गलत हो जाती है। ये चीज़ें हमें पेनी स्टॉक में करनी चाहिए। पेनी स्टॉक का मतलब थोड़ा सा और बीच में रोक रहा हूं, बता दूं सर, हमने किसी पेनी स्टॉक में अपना स्टेक लिया, या चाहे वो सुजलोन हो, आर पावर हो, यस बैंक जैसे भी हो, उसके अंदर दो महीने, छः महीने, पाँच महीने, आठ महीने वेट करने के बाद एक बड़ा सा स्पाइक आए, बड़ा सा उछाल आए, वहीं निकल जाओ। ये पेनी स्टॉक में से करना चाहिए। अगर आपके पास बड़े बड़े शेयर हैं जैसे Wipro, H D F C bank हो गया, एस बी आई हो गया जी, ये गिर रहे हैं, वेदांता गिर रहा है, तो क्या इसमें से निकल जाओ? इसमें अपनी रणनीति प्रॉफिट वाली तो बनानी चाहिए, लेकिन गिरावट में फिर होल्ड करने वाली, फिर होल्ड करके उस पर एवरेज करने वाली बनानी चाहिए। तो ये हिंदुस्तान जिंक में जिस तरीके से कर, मैं अलग घुमा घुमा के नहीं बताता हूँ आपको, समझा समझा के बता रहा हूँ, ऐसे कोई समझाएगा ही नहीं आपको, मैं आपको बता दूँ। तो यहाँ पर जो प्रॉब्लम खड़ी हो गई है, जो बीस साल में नहीं हुई वो अब हो गई है, तो ये प्रॉब्लम बहुत बड़ी है और इससे ये शेयर गिरेगा आगे जाके, ये आप देख लेना, ये गिरेगा आगे, थोड़ा सा बढ़ने के बाद गिरेगा हिंदुस्तान जिंक, क्योंकि ये न्यूज ही इस तरीके से है जो बीस साल में अपने को ज़्यादा से ज़्यादा साफ सुथरा रखकर बैठी थी कंपनी, वो अब कर्जे में है, तो किसका इफेक्ट क्या पड़ेगा ये आपको सोच कर चलना पड़ेगा। अनिल अग्रवाल जी ने कहा है कि उनके ऊपर जो उंगली उठा रहा है ना कि वेदांता कर्जे में डूब रहा है, बैंक से लोन ले रखा है, इधर से ऋण ले रखा है, तो ऐसे सवाल करने बिल्कुल गलत हैं। ये मैं नहीं कह रहा हूं, वेदांता के जो प्रमुख हैं अनिल अग्रवाल जी, उन्होंने कहा है उन्होंने कहा है कि तीस अरब डॉलर के राजस्व से वो नौ अरब डॉलर की कमाई मुनाफा कर लेंगे। ये बहुत बड़ी न्यूज निकल कर आ रही है, पर कब कर लेंगे ये आपको समझ कर चलना पड़ेगा। ये करेंगे अगले साल, यानी कि तीस अरब डॉलर के राजस्व में ये बैठे हैं, उससे नौ अरब डॉलर का कमाई करेंगे। तो कमाई करने की अवधि सुनो सर, ये अगले साल है दो हज़ार चौबीस में। तो यहाँ पर उथल पुथल बहुत ज़्यादा वेदांता के शेयरों में आएगी, आपको समझकर चलना पड़ेगा। और वो कह रहे हैं कि दो से तीन साल में वो जितने भी ऋण है ना उसको शुद्ध शून्य कर देंगे, शुद्ध शून्य कंपनी बना देंगे, ये बिल्कुल ऋण से मुक्त कंपनी बना देंगे। ये अब देखो, अब दो से तीन साल यानी कि तेईस चल रहा है, चौबीस, पच्चीस, छब्बीस, ये क्या आपको समझना पड़ेगा। यहां पर आ रहा है निकल कर, क्या निकल कर आ रहा है, समय निकल कर आ रहा है। तो दोनों न्यूज बहुत बड़ी बताई मैंने आपको। एक तो वो अपने कर्ज को निपटाने के लिए भरपूर प्रयास करेंगे, दो से तीन साल में ऋण जो होते हैं उसको शुद्ध शून्य करने वाली कंपनी बना देंगे। और उसके बाद जिस तरीके से लोग उंगली उठा रहे हैं तो अगले साल ये तीस अरब डॉलर के राजस्व से नौ अरब डॉलर कमा लेंगे, यानी अगले साल होगा, ये आपको समझकर चलना पड़ेगा। हिंदुस्तान जिंक जिस तरीके से कर्जे में डूब गई है ये भी आपको समझना पड़ेगा, इससे अंदर बहुत बड़ी प्रॉब्लम आ रही है। और उसके बाद जो इसके अंदर चौंसठ पॉइंट बानवे परसेंट की हिस्सेदारी हिंदुस्तान जिंक में वेदांता की है, उसमें से भी इक्यानवे परसेंट की हिस्सेदारी गिरवी रखी जा चुकी है, ये भी आपको समझकर चलना पड़ेगा। सारे मंथन अपने आप करिए। Rpower जिस तरीके से अपने को अच्छे से अच्छे पोर्टफोलियो में जोड़ने के लिए भरपूर प्रयास कर रहा है और तीन मई को इसका रिजल्ट आने वाला है और सबकी नज़र इस शेयर पर है क्योंकि ये नीचे से काफ़ी ऊपर फिर नीचे की तरफ आने वाला ये शेयर है। बारह सौ करोड़ रुपए जुटाने के लिए वर्दे पार्टनर के साथ इसने जो पार्टनरशिप पहले की थी ये कोई मामूली पार्टनरशिप नहीं थी, ये आपको समझकर चलना पड़ेगा। ये मैंने आपको कई बार कहा है कि ये दीर्घकालीन वजहों के लिए चीज की गई थी कि ये बड़े लंबे समय के लिए बारह सौ करोड़ रुपए ये वर्दे पार्टनर से जुटाएगा और उसके बाद इसका शेयर काफी तेजी के साथ स्पाइक मार के भागा। तो हमें क्या करना था, हमें अपने प्रॉफिट पर विशेष ध्यान करना था। मैंने आपको बताया ना कि पेनी स्टॉक में जब उछाल आए तो वहां पर अपने प्रॉफिट की मंशा बनानी चाहिए, क्योंकि दो से तीन चार दिन लगातार फिर पेनी स्टॉक में आ रहा है ना, तो समझ लो कि आगे जाके कुछ गड़बड़ होने वाली है। और इसी को देखते ही मैं ज़्यादा से ज़्यादा ध्यान आपको लगाता हूं कि Rpower हमारे नज़रों में इसलिए है ना कि ये बहुत छोटा शेयर है। और एक इसका मेथड ऐसा बताया था कि हज़ार शेयर अगर हमारे शॉर्ट टर्म के हैं ना तो सौ शेयर हमारे लॉन्ग टर्म के होने चाहिए ऐसे पेनी स्टॉक में। भाई सौ लेकर छोड़ो, दूसरे अकाउंट में लिंक डिस्क्रिप्शन में है एंजल वन का, उससे आप खुलवा सकते हो। तो इस तरीके से पेनी स्टॉक पर सर काम होता है। अब Rpower बीते दिनों आने के बाद आपको थोड़ी तेजी दिखा दे, फिर वहां पर कौन कौन सी अपनी मंशा आपको जगानी चाहिए ये आपको देखना चाहिए। लंबे समय का विषय Rpower में बेस्ट है। फिर लोग कह रहे हैं सर रिजल्ट आने वाला है या उससे पहले तेजी या गिरावट, तेजी गिरावट को छोड़ो, शेयर को रखो, जब तेजी के माहौल आए अपने प्रॉफिट को देखो। ये चीजें आपको इसके अंदर बनाकर चलनी पड़ेगी। सेबी और मोहलत मांग रहा है अडानी ग्रुप के ऊपर जो हिडनबर्ग की वजह से कुछ रिपोर्ट प्रस्तुत करने के लिए सेबी काम कर रहा है, जिसका आरोप हिंडनबर्ग की वजह से अडानी पर लगा है और अडानी के शेयर काफी नीचे की तरफ हैं। तो एक न्यूज निकल कर आ रही है कि सेबी चाह रहा है कि दो मई को जो उसको रिपोर्ट प्रस्तुत कोर्ट के समक्ष रखनी थी, जो कमेटी कोर्ट ने बिठाई थी, उस पर वो थोड़ी सी मोहलत लेना चाह रहा है। हिंदी में समझिए, मोहलत लेना चाह रहा है और उसके लिए वो सुप्रीम कोर्ट में एक याचिका लगाने की तैयारी में लगेगा। इससे क्या हो रहा है, इससे जो भी चीजें सेबी करना चाह रहा है उसको और समय, उसको और ज्यादा से ज्यादा गहन अध्ययन के लिए चाहिए। मामला लंबा है तो जटिलता वाली चीजें बहुत ज्यादा आ रही हैं और सेबी की वजह से ये भी कहा जा रहा है कि जो अडानी ग्रुप की इकाइयां जो बाहर हैं उसके बारे में भी अहम जो सबूत कुछ भी चीजें हैं उसके लिए भी अब ये वर्क करेगा, यानी बाहर वाली इकाइयां जो विदेशों में इकाइयां हैं तो वो भी इसको अपने समक्ष रखनी है। तो कहीं ना कहीं इस वजह से ये लंबी दूरी के लिए अपना टाइम मांग रहा है। अब यहां पर अडानी के ऊपर जो चीजें चल रही थी उसके अंदर थोड़ी तेजी के संकेत देखने को मिल सकते हैं। यही तेजी के संकेत है। क्यों? क्योंकि सेबी अभी अपनी रिपोर्ट प्रस्तुत दो मई को नहीं कर रहा है। अब वो कब करेगा, इसकी नई न्यूज निकलकर यानी नई डेट निकलकर फिर कोर्ट के द्वारा आएगी। तो ये आपको समझकर सर चलना चाहिए कि सेबी ने जो अपनी रिपोर्ट दो मई को करनी थी वो नहीं कर रहा है। ये तेजी का संकेत है। अब इसके अंदर सेबी जो भी रिपोर्ट देगा उसके ऊपर देख लेना शेयर भागेंगे और अडानी जी की किस्मत टिकी हुई है, क्योंकि सेबी की वजह से जो भी चीज़ें समक्ष बाहर निकल कर आएगी वो ज़्यादा इंपॉर्टेंट होगी। मैंने कहा था इससे पहले कि ये कुछ खरीद लें, कुछ चीज़ें कर लें, उस पर विशेष ध्यान मत दो, सेबी की तरफ देखो। अब सेबी की एक अहम चीज़ हो रही है कि दो मई वाली चीज़ अब वो सुप्रीम कोर्ट में याचिका लगा रहा है, वो बाद में करेगा। तो जब तक के इसके शेयरों में थोड़ी सी तेजी के संकेत आपको देखने को मिल सकते हैं, लेकिन जब सेबी की चीज़ें फिर से निकल कर आएगी फिर असमंजस सा बनेगा और हो सकता है कि जो सेबी रिपोर्ट करे उसके ऊपर ये ज़्यादा से ज़्यादा इसके शेयर रिएक्ट करेंगे, आप समझ कर चलना। निगेटिव न्यूज आई तो फिर लोअर सर्किट, पॉजिटिव न्यूज आई तो फिर अपर सर्किट, ये आपको समझकर सर चलना पड़ेगा ही पड़ेगा। जिस तरीके से यस बैंक में काफ़ी दिनों से जो इसके अंदर लॉकिंग पीरियड वाली चीज़ें फंसी हुई थी और उसके बाद से लग रहा था कि वो जो इसको संभाल कर बैठे हैं वो निकलेंगे तो ये फिर दोबारा से आपको ग्यारह बारह तेरह में मिलेगा। लेकिन अचंभित बात यह है कि जिन बैंकों ने इसको संभाला है वो इसके अंदर से अभी एग्जिट कर कर नहीं बैठे हैं और उसके बाद इसका रिजल्ट भी आ गया है और रिजल्ट के बाद जिस तरीके से साल दर साल गिरावट की है उस शेयर ने उस तरीके से रिएक्ट तो किया है लेकिन उतना ज़्यादा नहीं किया, जिसकी वजह से बताया गया था इसने अपना साल दर साल मुनाफा कम किया है। तो कहीं दस पंद्रह पाँच पैसे ही ये गिर रहा है। अब इसकी उम्मीद ऊपर जाने की कई तथ्यों पर बनकर निकलेगी। वो ये चीज़ें होंगी कि जिस तरीके से कोर्ट में जो मसले चल रहे हैं, इक्यासी बॉन्ड के चल रहे हैं या फिर इसके अंदर जो टारगेट निकल निकल कर आ रहे हैं, आई सी आई सिक्योरिटीज के तरफ से इसके टारगेट काफ़ी नीचे के आ गए, तेरह रुपये पचास पैसे के टारगेट निकलकर आई सी आई सिक्योरिटी की तरफ से आ गए। ये भी आपको समझकर चलना पड़ेगा। और आपको मैंने पहले भी कहा था कि टारगेट का मतलब ये है कि शेयर वहां तक जा सकता है पर जीरो नहीं होगा, ये मतलब नहीं होता। तो वो अपनी एनालाइज से तेरह रुपये पचास पैसे के टारगेट दे रहे हैं। अब ये भी हो सकता है कि शेयर काफ़ी ऊपर जाए, फिर घूम फिर के ये पाँच छः महीने में इस रेट पर आ जाए, ये भी हो सकता है। चौदह रुपए के मार्केट एक्सपर्ट जो हैं, बड़े बड़े एक्सपर्ट जो हैं, इसके चौदह रुपए के टारगेट यस बैंक के दे रहे हैं। और मैंने कहा था कि अगर आपको टारगेट में ही घूमना है तो फिर आप टारगेट देखते रहो, फिर इस शेयर से दूर रहो। और अगर आपके इसके काम देखने हैं, जिस तरीके से अपनी शाखाएं, मैंने आपको एक चीज़ बताई थी कि ये क्या कर रहा है, ये शाखाएं बढ़ा रहा है गाँव की तरफ। ये कुछ छोटी बात नहीं है कि कोई बैंक अपनी शाखाओं को बढ़ाता जा रहा है और एक तरफ उसके ऊपर बेकार चीज़ चल रही है। तो दोनों परलों को आपको देखना चाहिए। शेयरों की गिरावट होनी लाजमी है। अब अडानी ग्रुप के शेयर इतने ऊपर ऊपर थे, क्या वो नीचे गिर के खत्म हो गए क्या? गिरे हुए हैं ना वो, अभी नीचे ही है ना अभी जहाँ जहाँ से आए हैं वो। वो क्या हुआ, वो रिपोर्ट के अनुसार हुआ है। फिर उसके बाद लोगों के टारगेट निकल निकल कर आए, फिर उसी हिसाब से भी अडानी ग्रुप के शेयरों ने किया है। तो यहाँ पर अगर यस बैंक के टारगेट निकल कर आए, आप सोचो कि वहाँ जा सकता है भाई। और अगर आपका लंबे समय का विषय है, फिर इसके अंदर आपको लंबी दूरी बनाकर चलनी पड़ेगी। फिर एक बार बता दूं, इसके अंदर जो इक्यासी का बॉन्ड का मसला है, जेसी फ्लेवर डील का मसला है ये, और जो इसके अंदर निवेशक जुड़े हुए हैं, बैंक वो हैं जिन्होंने संभाला है, वो इसके अंदर इफेक्ट डालेगा और वो डाल सकता है सर ऊपर जाकर। तो तेरह पचास और चौदह रुपये के टारगेट यस बैंक में आ गए। अब आपको देखना है कि आपके अंदर क्षमता क्या है कि जो बैंक रुपयों में व्यापार कर रहा है, जो बैंक को ज़्यादा से ज़्यादा अपने ब्रांच खोलने के लिए टाइम मिल रहा है, जिस बैंक के ऊपर सबसे ज़्यादा शेयर धारक चिपके पड़े हैं, जो बैंक अपने को प्रॉफिट पर लगातार ला रहा है, अभी कम कर रहा है वो अलग बात है, लगातार ला रहा है, तो कहीं ना कहीं इसकी दिशा फिर लंबी बनानी चाहिए। तो जिस तरीके से हिंदुस्तान जिंक ने अपने को कर्जे में डुबा लिया, बीस साल से भी ज़्यादा दिन तक की ये बिना कर्ज वाली कंपनी बनी थी, तो ये भी आपको समझकर चलना पड़ेगा। और हिंदुस्तान जिंक में वेदांता ने अपनी कुल होल्डिंग का इक्यानवे परसेंट जो है गिरवी रख दिया है। और ये आपको समझना है कि अनिल अग्रवाल जी ने कहा कि वेदांता के कर्ज चुकाने के सवाल पर कोई उंगली ना उठाए, वो इसको पूरा अगले दो से तीन साल में पूरा कर देगा और वो तीस अरब डॉलर राजस्व के बदले नौ अरब डॉलर अगले साल वो इस कंपनी से कमाएगा। बेस्ट संकेत निकल कर आ रहे हैं। और आर पावर हो गया, यस बैंक हो गया, जहां भी आपको एक अच्छी से उछाल के सिलसिले पेनी स्टॉक पर मिलते हैं, वहां पर अपने द्वारा अपने सिलसिले बनाने चाहिए। मैंने आपको एक विधि बताई है, ये नहीं कह रहा हूं कि आपको बेचना ही है, मैं तो आपको विधि बता रहा हूं कि कभी कभी आर पावर भी भागा है, कभी कभी सुजलोन भी भागा है, कभी कभी यस बैंक भी भागा है। और फिर बता रहा हूं कि जब भी पेनी स्टॉक तेजी दिखाए और वो शेयर आपके पास नहीं है, जब भी पेनी स्टॉक तेजी दिखाए और वो शेयर आपके पास नहीं है, उस शेयर को खरीदना ही नहीं है, बस आपको ये समझकर चलना पड़ेगा। तो सच्ची को आटा दीजिए, गाय को रोटी दीजिए और अपने बच्चों को ज़्यादा से ज़्यादा प्यार कीजिए, क्योंकि बच्चे ही आपकी मासूमियत से किस्मत पलटेंगे। तो फिर मिलेंगे आपसे नए वीडियो के साथ, जब तक के लिए नमस्कार।